सन 1860 में एक ऐसा डॉग डेवलप किया गया जो काफ़ी सालों तक गार्ड डॉग के अंदर नंबर फर्स्ट पे रहा, bullmastiff. Bullmastiff dog क्या है उसके बारे में आज थोड़ी हम बात करते हैं। तो bullmastiff की जो पॉपुलैरिटी थी वो काफ़ी ज़्यादा हो गई थी एक टाइम पे। अगर हम वर्ल्ड के सबसे लार्जेस्ट क्लब की बात करें एकेसी यानी अमेरिकन कैनल क्लब की, तो उसमें इस डॉग को 1934 के अंदर रजिस्टर्ड कर दिया था as a pure dog breed. Bull mastiff का ओरिजिन जो है, मैंने जैसे बताया कि एटी सिक्सटी के अराउंड इंग्लैंड के अंदर वहाँ पे इसको डेवलप किया गया था। जो दो पॉपुलर जो डॉग ब्रीड है उनमें एक इंग्लिश mastiff आ जाता है और दूसरा है ओल्ड english bulldog, जो आज के टाइम में एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, नहीं अवेलेबल होते इतने, ठीक है। और बहुत ही रेयर चांस होता है कि ओल्ड english bulldog आज के टाइम में आपको दिख जाए। तो इनकी क्रॉस ब्रीड से bullmastiff बना। bullmastiff बनाने का काफ़ी रीजन रहे हैं। सबसे बड़ा रीजन तो यह था कि एक ऐसा डॉग चाहिए था जो फियरलेस हो, ठीक है, और किसी पे अटैक करे तो उसको वहाँ पे पकड़ के रख सके, इतनी उसमें पावर हो। तो इस कारण ये जो bullmastiff dog है इसको बनाया गया। अगर हम bullmastiff की पॉपुलैरिटी की बात करें तो एकेसी की रैंकिंग के हिसाब से ये थर्टी फोर्थ रैंक के ऊपर आता है वर्ल्ड की मोस्ट पॉपुलर डॉग ब्रीड में। ये एक mastiff कैटेगरी का डॉग है, एक mastiff डॉग है, बड़ा लार्ज साइज का डॉग है, तो उस हिसाब से ही इसके जो खर्चे आ जाते हैं, इसको मेंटेन करना थोड़ा बहुत मुश्किल हो जाता है। थोड़ा बहुत मुश्किल मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इसके कुछ प्लस पॉइंट भी हैं। जैसे कि अगर हम प्लस पॉइंट की बात करें तो एक तो इसका जो हेयर है वो काफ़ी शॉर्ट होते हैं, ठीक है, तो आपको बालों के ऊपर ज़्यादा खर्चा नहीं करना पड़ेगा। दूसरा खर्चा इसमें जैसे कि बड़ा डॉग है, ठीक है, तो अब क्या है कि ये गार्ड डॉग भी बहुत अच्छा है, तो इसका इम्यूनिटी सिस्टम भी अच्छा है, तो वहाँ भी ये ज़्यादा बार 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 बीमार नहीं पड़ते, तो ये भी एक इसका प्लस पॉइंट हो जाता है। bullmastiff जो डॉग है उसमें आपको सबसे ज़्यादा जो ध्यान रखने वाली बात ये है कि जब आप एक bullmastiff रख रहे हैं तो जो उसका फेस है ना, वो mastiff डॉग है तो फेस उसका रिंकल वाला होता है, उसको रेगुलरली क्लीन करते रहिए, क्योंकि यदि वो गंदा रहता है, उसमें थोड़ा इन्फेक्शन हो गया तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। कुछ कॉमन बीमारियां भी है bullmastiff में, जैसे हिप डिप्लेसिया और एल्बोट, ठीक है, लेकिन ये बीमारी जब होती है जब आप एक प्रॉपर इसको डाइट नहीं देते और अच्छे से वर्कआउट नहीं करवाते। और एक जो बीमारी ये अभी आ जाती है कि जो bullmastiff की जो आंखें होती है ना, उनमें भी इन्फेक्शन आने का बहुत ज़्यादा चांस बन जाते हैं। तो उसके लिए क्या करना चाहिए कि bullmastiff को एकदम साफ सुथरा रखना चाहिए, उसकी आंखें भी अच्छे से पोंछ के रखिए, आंखों में गंदगी नहीं आनी चाहिए, ठीक है। bullmastiff जो डॉग है वो जैसे मैंने बताया काफ़ी लार्ज डॉग ब्रीड है। उसके बॉडी वेट की अगर हम बात करें तो एकदम परफेक्ट जो बॉडी वेट है वो 72 केजी उसका परफेक्ट बॉडी वेट माना जाता है, लेकिन उससे आगे भी उसका बॉडी वेट चला जाता है और कुछ ऐसे bullmastiff भी हैं जिनका जो बॉडी वेट है वो 60 केजी ही रह जाता है, ठीक है। तो bullmastiff डॉग बहुत ही अच्छा डॉग है, लॉयल डॉग है। गार्ड के रूप में मैंने बताया कि काफ़ी समय तक नंबर फर्स्ट पे रहा था bullmastiff.
आज के टाइम में क्या है कि पॉपुलैरिटी इतनी नहीं रही bullmastiff की, रीज़न काफ़ी है। सबसे बड़ा रीज़न तो ये है कि आजकल लोगों के पास उस टाइप के बड़े-बड़े घर नहीं है, है ना, क्योंकि इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ गई है तो आज के टाइम में इतने ज़्यादा बड़े घर अवेलेबल नहीं हो पाते, लोग फ्लैट्स में ज़्यादा रहते हैं, तो फ्लैट के अंदर bullmastiff नहीं रखे जा सकते। ठीक है, आप भले ही उसको कितना ट्रेंड करके जोर ज़बरदस्ती रख ली रख लेंगे, लेकिन यकीन मानिए bullmastiff बहुत बड़ा डॉग होता है और यदि ये एग्रेसिव हो गया तो कंट्रोल होना बहुत मुश्किल हो जाता है। bullmastiff एक ऐसा डॉग है कि जैसे नॉर्मली हम गार्ड डॉग की बात करते हैं लाइक rottweiler या German shepherd Doberman, इन डॉग को क्या है कि इनके पास कोई ना कोई होना बहुत ज़रूरी है, चाहे आपकी फैमिली या कोई मेंबर हो या आप इनके पास रहे, इनको ज़्यादा देर तक अकेला नहीं छोड़ा जा सकता। लेकिन bullmastiff का प्लस पॉइंट ये है कि यदि एक आप एक ऐसे पर्सन हैं जो ऑफिस के अंदर छः आठ घंटे काम करते हैं, ठीक है, और आप चाहते हैं कि मुझे एक ऐसा गार्ड डॉग चाहिए जो मेरे प्रॉपर्टी को या मेरे घर को एकदम सिक्योर रखे और मुझे ज़्यादा उसको टाइम भी ना देना पड़े, तो उस केसेज में bullmastiff बहुत अच्छा डॉग है, क्योंकि ये अगर आप इसके पास नहीं भी रहेंगे तो भी ये रिलैक्स रहेगा, इतना ज़्यादा परेशान नहीं होता। ठीक है, वर्कआउट की बात करें तो जो नॉर्मल जो गार्ड डॉग आते हैं उनसे तो इसको कम ही वर्कआउट चाहिए होता है, क्योंकि mastiff डॉग है तो ज़्यादा ये भागना दौड़ना खेलना पसंद नहीं करता। हाँ, लेकिन जो बेसिक जो इसकी ट्रेनिंग है वो आपको करवानी बहुत ज़रूरी है और डेली की डेली एक से डेढ़ घंटे आपको इसको वॉक करवाना बहुत ज़रूरी है, वो सभी डॉग के लिए, चाहे वो आप गार्ड डॉग रखें चाहे फैमिली डॉग रखें, आपको इनको वॉक तो करवाना ही पड़ेगा, क्योंकि जब इनकी फिजिकल एक्टिविटीज़ होती है, इनके जो बॉडी का वर्कआउट होता है, तो ये काफ़ी अच्छी लाइफ जीते हैं। जैसे हमारा ह्यूमन बॉडी है, हम अगर एक्सरसाइज वगैरह करते हैं तो हम एकदम फिट रहते हैं, कोई बीमारी नहीं होती, हेल्थ इश्यूज नहीं आती, तो हम एक अच्छी लाइफ जी जाते हैं। लेकिन जहाँ ऐसे कुछ लोग होते हैं जो एक्सरसाइज नहीं करते, एक जगह पड़े रहते हैं, फिर उनमें अलग-अलग बीमारी आ जाती है, डायबिटीज़, हाई ब्लड प्रेशर, इस टाइप की काफ़ी बीमारी आ जाती है ह्यूमंस के अंदर। इसी तरीके से डॉग होते हैं। डॉग को यदि आप वर्कआउट नहीं कराओगे तो डिप्रेशन में चला जाएगा, एंजाइटी हो जाएगी और भी काफ़ी बीमारी आ जाएगी, एग्रेसिव हो जाएगा डॉग। तो इसलिए वर्कआउट तो आपको सभी डॉग को करवाना होगा। तो bullmastiff का प्लस पॉइंट जैसे मैंने बताया कि अगर आप एक ऑफिस में वर्क करते हैं या घर से दूर रहते हैं काफ़ी तीन तीन चार चार घंटे तक, छः छः घंटे तक, ठीक है, आठ घंटे भी हो जाते हैं, तो भी आपको ज़्यादा दिक्कत करने वाली बात नहीं है। bullmastiff आराम से आपके घर को सिक्योर रखेगा, एकदम मैनेज करके रखेगा और ज़्यादा इतना परेशान भी नहीं होगा कि मेरा ओनर कहाँ है, मैं अकेला हूँ। ठीक है, bullmastiff dog अगर आप लेना चाहते हैं तो ध्यान रखिए एक प्योर ब्रीड का bullmastiff लीजिए, क्योंकि इंग्लिश mastiff की तरह ही bullmastiff दिखता है। ठीक है, जैसे मैंने बताया जो इसकी क्रॉस ब्रीड हुई थी इंग्लिश mastiff और ओल्ड english bulldog से, तो जो इंग्लिश mastiff थे उनसे इसका जो लार्ज साइज मिल गया, इनका लुक मिल गया, और जो ओल्ड english bulldog थे वो उससे जो डॉग को मिला वो था फियरलेस इनको मिल गई, ठीक है, काफ़ी अच्छे मजबूत जबड़े इनको मिल गए।
तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन है, बहुत अच्छा डॉग है। अब इंग्लिश mastiff तो क्या है कि उसमें बीमारियां थोड़ी ज़्यादा आ जाती हैं bullmastiff के मुकाबले। bullmastiff में बहुत ही ना के बराबर बीमारियाँ आती हैं। तो आप bullmastiff भी आप रख सकते हैं, बहुत अच्छी चॉइस है bullmastiff रखने के लिए, ठीक है। bullmastiff लेने से पहले ध्यान रखना प्योर ब्रीड का bullmastiff हो, एक अच्छी ब्लड लाइन का हो। अगर हम इसकी कलर की बात करें तो इसके जो कलर है ना, वो या तो फाउन कलर में आएगा या एक रेडिश टाइप का कलर आता है और एक आता है ब्लैक कलर। फाउन और जो रेडिश टाइप के जो bullmastiff है उनका जो फेस होगा वो ब्लैक कलर का आता है, ठीक है। इसके अलावा ये और किसी कलर में नहीं मिलते। आप सोचें कि वाइट कलर में मिल जाएगा या ब्रिंडल कलर में मिल जाएगा, तो bullmastiff और किसी कलर में नहीं अवेलेबल होते, इन्हीं तीन कलर में आते हैं। ब्लैक कलर में थोड़ा बहुत इस टाइप से हो सकता है कि थोड़ा लाइटेस्ट शेड आ जाए जिससे आपको ये लगे कि ये ब्रिंडल कलर है, बट वो ब्रिंडल कलर नहीं होता, वो प्योर ब्लैक कलर ही होता है। तो आप कोशिश करें, क्योंकि इंडिया में जो पॉपुलर जो कलर है वो फाउन और रेडिश टाइप के ही है, तो आप या तो फाउन कलर पे जाइए या जो रेडिश टाइप के जो bullmastiff आते हैं उन पे जाइए, क्योंकि जो ब्लैक कलर के जो bullmastiff है उसमें आपको धोखा मिलने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो bullmastiff आप रख सकते हैं, बहुत अच्छी चॉइस है। इसकी डाइट की अगर हम बात करें तो हाँ, नो डाउट डाइट इसको अच्छी चाहिए होती है, इसमें आपको थोड़ा खर्चा करना पड़ेगा। मल्टीविटामिन कैल्शियम इसको प्रॉपर देने पड़ेंगे, क्योंकि लार्ज डॉग है तो उसके मुकाबले उसकी डाइट भी अच्छी होनी चाहिए। इसकी लाइफ स्पेन की बात करें तो 12 साल तक आराम से चल जाता है। यदि आप इसकी अच्छे से केयर करते हो तो और भी ज़्यादा ये जी सकता है, लेकिन आप एक्सपेक्ट मत कीजिए कि ये पंद्रह सोलह साल तक चला जाएगा, जी जाएगा, ठीक है। तो 12 साल तक भी यदि एक अच्छी लाइफ निकालता है तो बहुत ही बेहतरीन होता है ये चीज़। अगर आपको इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है कि आपके कोई दुश्मन है या आपको डर रहता है कि कोई ना कोई क्रिमिनल टाइप लोग आ जाए आपके घर में या कोई आपको नुकसान पहुंचा दे, तो यदि आपके पास bullmastiff है, पहली बात तो उसको देख के ही कोई पास में नहीं आएगा। और उसकी जो बार्क करने की जो आवाज़ है, साउंड है, वो बहुत ही भयंकर होती है, बहुत ही तेज़ होती है। उसको देखकर ही आदमी वैसे ही डर जाता है। तो bullmastiff के रहते हुए कोई भी चोर वगैरह आपके घर के आसपास नहीं भटक सकता, ठीक है। तो बहुत अच्छा गार्ड डॉग है, bullmastiff रखिए, ट्रेंड करके रखिए, थोड़ा बहुत इसको फिजिकल एक्टिविटीज़ करवाते रहिए, वर्कआउट वगैरह, ताकि ये ज़्यादा एग्रेसिव ना हो। ट्रेनिंग के मामले में थोड़ा आपको दिक्कत आ सकती है क्योंकि इसको पेशेंस के साथ ट्रेंड करना पड़ता है। ये ईजी टू ट्रेन डॉग नहीं होते कि आप इजीली इसको ट्रेंड कर दोगे, तो आप पेशेंस रखिए, इसको अच्छे से ट्रेंड कीजिए। bullmastiff रखने की जर्नी में आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। बने रहिए इस चैनल पे, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए।